नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक मेल हथेली हमारे सामने है, पुरुष जातक हैं आप। आपकी हथेली का जो आकार दिखाई दे रहा है पूरी तरह से चौकोर है। कर्मशील व्यक्तित्व आपका है, कर्म पे बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं और कर्म को ही अपना धर्म मानते हैं। अच्छी बात भी है। और एक योद्धा किस्म की हथेली है। देखिए, हथेली देख के लग रहा है मुश्किलें भी बहुत आई है, लेकिन हर समय जीत हासिल की है। संघर्ष जीवन में रहा है, उलझन रही है, लेकिन जीत हमेशा हासिल की है। उन चीज़ों से उठे हैं, आगे बढ़े हैं। एक राजयोग बन रहा है, इसका भी फायदा मिला होगा। अभी तो बृहस्पति के कारण जो है चीज़ें सामान्य दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, सबसे पहले मणिबंध प्रदेश पे आपका जाते हैं, फिर राजयोग पे जाएँगे। मणिबंध प्रदेश में देखें आप तो ये पहली रेखा आपकी सुंदर स्थिति में जाती हुई दिखाई दे रही है। ये है आपकी स्वास्थ्य की रेखा। ये आपके स्वास्थ्य के बारे में, आरोग्य के बारे में और तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। स्पष्ट है, बड़ी सुंदर है। तो स्वास्थ्य ऐसे में बड़ा अच्छा रहता, तंदुरुस्ती व्यक्ति की बहुत सुंदर रहती है और आरोग्य के मामले में लकी रहता है। लेकिन यहाँ पे देखें तो यहाँ से लेके और अंत तक जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वैसे वैसे यव का आकार जन्म लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, चाहे स्वास्थ्य का मामला है, चाहे आरोग्य का मामला है, चाहे तंदुरुस्ती का मामला है, आपको थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता रहेगी। अपना जो रूटीन है उसको थोड़ा हल्का मेंटेन करने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि ऐसे में चाहे शारीरिक हो चाहे मानसिक विकार हो, आपको घेर सकते हैं, इसकी ये संभावना को दिखा रहा है। और विशेषकर आप अपने जीवन में इस बात का ध्यान रखें, पानी का जितना ज़्यादा हो सके सेवन जरूर करें। और खाना खाने के बाद अगर गुड़ का आप सेवन करते हैं तो आपका स्वास्थ्य कहीं ना कहीं मेंटेन रखने के लिए आपके ग्रह बली हो जाएंगे और आपके स्वास्थ्य पे प्रभाव नहीं पड़ेगा। एक अच्छी चीज़ दिखाई दे रही है यहाँ पे, इसे देखें, एक रेखा इस तरह से जा रही है और एक रेखा इस पे इस प्रकार से जाती हुई एक त्रिभुज का आकार बनाती हुई दिखाई दे रही है। ये बहुत शानदार है।
अपने ही कमाए हुए पैसों से जो इन्वेस्टमेंट आपने किया है, आपके बुढ़ापे काल में निश्चित रूप से उसका बहुत बड़ा लाभ, अप्रत्याशित लाभ आपको मिलने वाला है। इस बात की ओर ये संकेत करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा दिख रहा है। दूसरी रेखा आपकी हथेली की है, इसे संपत्ति की रेखा, धन की रेखा कहते हैं। ये भाग्य रेखा से संबंध रखता है। अब आपकी भाग्य रेखा अगर हम यहाँ पे देखें तो बहुत नॉर्मल दिखाई दे रही है, बहुत नॉर्मल दिखाई दे रहा है। ऐसे में मन पसंद जो तरक्की होती है, मन मुताबिक जो तरक्की होती है, उसमें थोड़ा मध्यमता रहती है। जो वास्तविक स्टेबिलिटी होनी चाहिए धन और करियर के मामले में, अस्थायित्व तो होना चाहिए, उसमें हल्की कमी रहती है। तो आपको क्या करना है इस चीज को ठीक करने के लिए, या तो बहुत अच्छा आ रहा हो आपके पास सब कुछ, लेकिन फिर भी जो बरकत होनी चाहिए, जिस प्रकार का धन का संचय होना चाहिए, जिस प्रकार से धन का प्रबंधन होना चाहिए, उसमें हल्का कमी दिखाई दे रही है। इसको ठीक करने के लिए रात्रि के समय का एक महालक्ष्मी का उपाय आता है और उसके साथ साथ दिव्य ध्यान योग क्रिया होती है, वो मैं आपको दूंगा। बेहतरीन तरीके से करिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा। तीसरी रेखा अगर हम आप देखें तो ये थोड़ा सा जो है इस प्रकार से है और फिर टूट के इस प्रकार से आ रही है, लेकिन ये प्रारंभिक दौर का है। तो ऐसे में प्रारंभिक दौर थोड़ा संघर्षों से युक्त रहता है, लेकिन उसी संघर्ष से उठ करके सीख करके व्यक्ति अपने जीवन काल में एक समय में ऐसा होता है कि निश्चित रूप से सुखों का भोग करता है। लेकिन उसके बाद रेखा बहुत शानदार स्थिति की है, स्पष्ट है, बहुत सुंदर है। ये बड़ा अच्छा संकेत है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, उम्र का अनुभव बढ़ेगा, वैसे वैसे आपको इस लकीर की वजह से अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य के सुख भोगने का बहुत शानदार लाभ की प्राप्ति होगी। ये स्पष्ट तरीके से कह रहा है। एक बेहतरीन चीज आपकी जो है केतु का पर्वत मणिबंध कह रहा है। यहां पे अगर हम देखेंगे तो आपका मणिबंध तीन लकीरों से भरा पड़ा है, तीन लकीरों से, ठीक है ना। कुछ इसमें सुधार करने की आवश्यकता है, उसको मैं कुछ क्रियाएं हैं जो आपको ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूं। अगर मन से एकाग्रचित्त होकर और ईश्वर का प्राकृतिक रूप का एक आदेश मानकर अगर आप करते हैं तो आने वाला समय निश्चित ही आपका दिव्य रहेगा।
ये तीन लकीरें बता रही हैं कि वास्तव में आपने जो पूर्व जन्म था आपका, उस पूर्व जन्म में बहुत पुण्य कर्म किए हैं, बहुत उच्च श्रेणी के कर्म किए हैं, जिनकी वजह से आपको मानव जीवन प्राप्त हुआ है, जो बड़ा दुर्लभ होता है, ऐसा मानव जीवन आपको प्राप्त हुआ है। और वो भी एक ब्रह्म तत्व जैसा वंश में उत्पन्न आप हुए हैं। एक बात का ध्यान रखना, कहते हैं आप हमारे जो ग्रंथ है जिसमें देव तत्व ब्रह्म तत्व सम्मिलित है, उसमें कहा गया है कि ये जो संसार है वो देवताओं के अधीन है, देवतत्व के अधीन है, और जो वो देवतत्व है वो मंत्रों के अधीन है, और जो वो मंत्र हैं जो देवतत्व को एक्टिव करते हैं वो मंत्र ब्राह्मणों के अधीन है। ठीक है ना। इसीलिए इस भूभाग का जो देवता है उसको ब्राह्मण को माना गया है। तो आप इस प्रकार के वंश में पैदा हुए हैं। ठीक है ना। किस कारण? पूर्व जन्म में किए गए उच्च कर्म के कारण, पुण्य कर्मों के कारण, श्रेष्ठ कर्मों के कारण। इसका मतलब है आपका जो पुण्य पूर्व जन्म था वो भी मनुष्य योनि का था। आप मनुष्य योनि में पुरुष थे, प्रकृति नहीं थे, पुरुष थे, और उस जन्म में आपने बहुत पुण्य और उच्च कर्म किए हैं जिसके कारण ये जन्म मनुष्य योनि का हुआ है। ठीक है ना। और अपने ही वंश में आप आए हैं, अपने ही पूर्वज आप थे, आपका जो आदि पुरुष पूर्वज था उसके आदेश के अनुसार आपने जन्म लिया है, अपने वंश को सुचारू रखने के लिए, अपने डीएनए को एक प्रोग्रेस रूप में रखने के लिए। और निश्चित रूप से आपको चाहे अच्छी विद्या नॉलेज के रूप में मिली हो, चाहे विद्या के रूप में मिली हो, मिला है। और आने वाले समय में यकीन मानिएगा आपके अंदर का जो ब्रह्म तत्व है, जो देव तत्व है, वो एक्टिव होने वाला है और निश्चित रूप से आपको एक शानदार सुख भी प्राप्त होगा और अच्छा धन प्राप्त होगा। ठीक है ना। अब इस चीज को एक और भी चीज कह रही है, मैं ऐसे नहीं कह रहा हूं केवल रेखाएं। अब यहां से देखेंगे आप तो इस प्रकार से एक चिन्ह बन रहा है, ये मछली का चिन्ह माना गया है। मानी एकदम मछली की आकृति तो नहीं बनती इसमें, किसी की बनती है किसी की नहीं बनती है, लेकिन है। और किसका प्रभाव पड़ रहा है? केतु का। केतु के बारे में बड़ा आप डिटेल जो है शास्त्रों में पढ़ सकते हैं। और कभी मैं दूसरे चैनल पे, मेरा एक दूसरा चैनल है दी भास्करा डॉक्यूमेंट्री, उस पे मैं विधिवत तरीके से डालूंगा, ऐसी चीजें मैं उसमें डालता हूं।
ठीक है ना। उस जो चैनल का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। जो भी वीडियो देख रहे हैं उस डिस्क्रिप्शन में जाके उस लिंक में जा सकते हैं, उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और हमें सपोर्ट कर सकते हैं। आपका आभार रहेगा। तो ये केतु का प्रभाव पड़ रहा है आपके जो है मछली के चिन्ह पे। इसका मतलब है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धर्म और अध्यात्म में आपकी रुचि बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। आप धार्मिक होंगे, आध्यात्मिक क्षेत्र में बहुत बड़ा विकास भी आप करेंगे, उन्नति करेंगे आप, और जीवन के यथार्थ को समझ पाएंगे कि मेरा जीवन किस उद्देश्य के लिए हुआ है, मेरे जीवन लेने का कारण क्या था और मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है, ठीक है ना, और इस मनुष्य जीवन का वास्तविक अर्थ क्या है, अध्यात्म क्या है, और उसको वैज्ञानिक तरीके से हम देखते हैं तो वो कितना इस जीवन में हम उतार सकते हैं, ये आप निश्चित तौर से प्राप्त करेंगे। और निश्चित तौर पे अगर ईश्वर ने चाहे आपको सुखद यात्राओं का मौका भी मिलेगा। और ऐसे लोगों का जो जीवन होता है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे प्रखरता इनके अंदर आती है। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक। अब उसके अलावा यहाँ से देखेंगे तो इस प्रकार की आप देखेंगे रेखाएं जा रही है, इस प्रकार की रेखाएं। ये आपके अंदर अगर आप कहें, आपके अंदर ये वो जिसको कहते हैं ना मैं बिजनेस माइंड, वो देती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस प्रकार से जो है चतुष्कोण भी बन रहा है, चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा है, क्रिएटिविटी बढ़ने वाली है आपकी। और कैसी भी परिस्थिति हो धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व उजागर होने वाला है। हो सकता है विदेशों से भी धन आपके पास आए, लेकिन थोड़ा सा जो है आपको पेट से संबंधित रोगों से बचना होगा, तो पानी का सेवन ज़्यादा करें। एक रेखा इस तरह से जा रही है, एक रेखा इस तरह से जा रही है, एक रेखा इस तरह से जा रही है। ये आपका पैंतालीसवां वर्ष दिखाई दे रहा है। जो फायदा मिलना चाहिए था बृहस्पति के कमजोर होने से वो फायदा नहीं मिल रहा है, नहीं तो दो तरफा धन ऐसे लोगों को मिलता ही मिलता है। और ये जा रहा है सूर्य पे, तो कहीं ना कहीं जो है यश की प्राप्ति बहुत ज़्यादा होती है। हाँ, ये जरूर धन में दोगुनी वृद्धि करेगा जीवन के पचासवें वर्ष में।
यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक लकीर इस प्रकार से आ रही है, धीरे धीरे अपनी अच्छी स्थिति में आ रही है। अभी तो बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं तो अच्छी स्थिति में आ रही है। आने वाले समय में कुछ ही समय बाद आप देखेंगे लगभग ढाई वर्षों का समय या अठारह महीने के बाद का जो समय है, इस रेखा का चमत्कारिक प्रभाव आपके जीवन पर पड़ने वाला है। मानी दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में आपको मिलने वाला है। और ऐसी चीज जो आपके अंदर चिंताएँ घुसी हुई हैं, जो कहीं ना कहीं कसक बाकी है, उनका सॉल्यूशन कहीं ना कहीं निकलने वाला है। जो ये बता रहा है कि जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा है, इसका साक्षात अनुभव आप कर पाएँगे। दूसरी ये लकीर इंगित कर रही है आपके अंदर जो छुपी हुई अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, उसको इंप्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म मिलने वाला है। आपके अंदर जो ईश्वर प्रदत्त सोचने और समझने की शक्ति है, विशेष रूप से उसका फायदा आप लेने वाले हैं। और ऐसा शानदार व्यक्तित्व तो आपका उभरने वाला है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे, कोई डिसीजन ले लेंगे, तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और धीरे-धीरे जो आपका व्यक्तित्व है वो अच्छा खासा प्रभावशाली वर्चस्व रखने वाला, आकर्षण पैदा करने वाला यहाँ पे नजर आ रहा है। और देखिएगा हथेली के अनुसार जो मैं देख पा रहा हूं, आपके जो पंच तत्व हैं, पंचभूत हैं, फाइव एलिमेंट जिन्हें कहते हैं, आपके शरीर के जो सातों चक्र हैं, जो पाँच ज्ञान इंद्रियाँ हैं और पाँच कर्म की इंद्रियाँ हैं, उनके अनुसार आपके जो इष्ट देव हैं वो हनुमान जी हैं। चाहे भगवान शंकर की पूजा करें, देवादिदेव महादेव की, या हनुमान जी की करें, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमंत बलवीरा। तो जितनी इनकी सेवा करेंगे उतनी एनर्जी, पराक्रम तो रहेगा। चीजों में सफलता की स्थिति आने की जो संभावना है वो 99.9% से बढ़ के 100% में आ जाएगी, लेकिन आपके समर्पण के ऊपर ये चीज निर्भर करेगी। अब थोड़ा सा आपके जो है राजयोग के बारे में बताते हैं। सबसे पहले कर्म की उंगली अगर हम देखें यहाँ पे, इसकी ओर चले तो ये हल्की जो है आपको झुकी हुई इस तरफ दिखाई देगी, हल्का प्रतीत होगा। तो इसका मतलब है कि थोड़ा मेहनत बढ़ाने की जरूरत है, थोड़ा एकाग्रता और फोकस बढ़ाने की जरूरत है, हल्की कमी है अभी, जितना चाहिए उतना नहीं हो पा रहा है, इस पे आपको ध्यान देने की जरूरत दिखाई दे रही है। लेकिन अगर लंबाई के हिसाब से हम देखें तो ये एक शानदार अनुपात में खड़ी है। तो इसका मतलब है कि मानसिक जो क्षमता है आपकी वो अच्छी है, उसका फायदा उठाना चाहिए आपको। उसके साथ साथ देखें ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है। ये आपकी आध्यात्मिक क्षमता को बताती है कि व्यक्ति की आध्यात्मिक क्षमता बड़ी श्रेष्ठ है, स्वाभिमानी है, विवेकी है, औरों की मदद करते हैं, मदद करने वाले हैं, नॉलेज बहुत अच्छा है, नॉलेजेबल व्यक्तित्व है आपका और आने वाले समय में भाग्य का बहुत सुंदर साथ मिलने वाला है। बहुत सुंदर स्थिति को ये दिखा रहा है। अब ये उंगली देखिए कहीं ना कहीं झुक रखी है इस तरफ, इसका मतलब है यश पाने की इच्छा आपके अंदर है, अपनी चीजों में बहुत बड़ा विस्तार, बहुत बड़ा फैलाव पाने की इच्छा आपके अंदर है और कहीं ना कहीं जो है बड़ी स्थिति में जाने की स्थिति इच्छा भी आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरा हम देखते हैं तो ये आपकी जो बृहस्पति की उंगली है इससे बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी है। आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता, जोखिम उठाने की क्षमता और अपने उसमें अगर कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की क्षमता भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो जो आपकी ये उंगली है, कनिष्ठा उंगली सीधी खड़ी है अपनी जगह पे और सूर्य की उंगली के पहले पूर्व तक पहुँच रही, बल्कि इससे भी ऊपर जा रही है। बुध की उंगली बड़ा श्रेष्ठ है ये। ऐसा जातक उत्कृष्ट व्यापारी या नौकरी कर रहा हो, चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो, अधिकारी लेवल का व्यक्ति होता है, उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति होता है। और ऐसा व्यक्ति की जो कम्युनिकेशन स्किल्स है, एक लाइन में सब कुछ कह देना, ऐसी क्षमता होती है, पूरा निचोड़ एक लाइन में रख सकता है सभी। और ये गुण दिखाई दिया है जब हमने पूछा कि आप कुछ सवाल पूछेगा जो आपका जरूरी हो, तो आपने केवल एक लाइन में सारा कुछ पूछ लिया है, एक लाइन में। हम भी कोशिश कर रहे हैं जितना हो सकता है उतना आपको उत्तर दिया जाए। तो कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर हैं और इस कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पर श्रेष्ठ सफलता भी आपको हासिल होगी और अपने बलबूते पर कुछ करने वाला जो श्रेष्ठ गुण है वो आपके अंदर मौजूद है। और जब भी ये कनिष्ठिका उंगली इस प्रकार से लंबवत खड़ी होती है, सीधी होती है इस प्रकार से, तो ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता है, कुछ ऐसे करने की फितरत में रहता है जिन अच्छे कार्यों के लिए, कर्मों के लिए लोग उन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी याद रखें, सदैव याद रखें, कुछ महापुरुषों की तरह।
अब यहाँ पे राजयोग दिखाई दे रहा है, लेकिन बृहस्पति के कारण उसका फायदा अभी नहीं मिल रहा है और इसका मैं उपाय दूँगा आपको, जरूर करेगा। देखिएगा हमने क्या पाया है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट, क्योंकि आप लोगों का जो फीडबैक आया उसके आधार पे कह रहा हूं मैं। और ये किसी ग्रंथों में नहीं है, चाहे क्लासिकल बुक हो, चाहे हस्तरेखा का पौराणिक ग्रंथ हो, राजयोग के बारे में नहीं बताया गया है। लेकिन मैंने जितनी हथेलियों में देखा और ऐसी चीज पाई है, उन लोगों की हथेलियों में राजयोग हुआ है। किसी भी तरह वो एक सम्मानित जीवन, एक राजा के समान जीवन जीते हैं। हमने देखा जब ये उंगली लंबी हो और इस उंगली के पहले पूर्व तक पहुंच रही हो या लंबी हो, ये उंगली लंबी हो बृहस्पति की उंगली से मिडिल फिंगर से छोटी हो जैसे आपकी है, और बृहस्पति का पर्वत पुष्ट और सुंदर अवस्था में हो, शनि बकरी न हो, राहु की रेखा न काट रही हो। आपका यहाँ पे जो है बृहस्पति थोड़ा डाउन है, लेकिन अपने टाइम पे ये शायद ठीक रहा होगा, क्योंकि हमेशा डाउन तो नहीं रहता है। तो ऐसे लोग 99.9% मामले में सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाले होते हैं। एक परसेंट किसी परिस्थितिवश अगर ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य न कर रहा हो तो ये व्यक्ति फिर व्यापार की तरफ जाता है और ऐसे लोग व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करते हैं, व्यापार के कारण जाने जाते हैं, व्यापार के कारण इनकी पहचान बनती है। अगर अभी दोनों चीज़ों में से एक चीज़ भी नहीं है तो मैं आपको एक सलाह दूंगा। अगर आपका जैसे ही बृहस्पति ठीक होता है करीबन सत्रह अठारह महीनों के बाद, तो आप व्यापार में जाइएगा, बहुत बड़ी उत्कृष्टता हासिल होगी, एक पहचान बन के रहेगी। अगर आप सरकारी नौकरी कर रहे हैं, चाहे शिक्षा का क्षेत्र में है, चाहे इंजीनियरिंग के क्षेत्र में है, चाहे चिकित्सा के क्षेत्र में है, चाहे मैनेजमेंट के क्षेत्र में है, चाहे वाणिज्य के क्षेत्र में है, या चाहे कानून के क्षेत्र में है, अभी तो चीज़ें सामान्य रहेंगी, बहुत बड़ी कामयाबी नहीं है क्योंकि बृहस्पति थोड़ा सा जो है डाउन है, लेकिन बृहस्पति के पुष्ट होते ही बहुत बड़ी कामयाबी आपको मिलेगी, एक राजा के समान आपकी पहचान बनेगी। ये राजयोग आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है, बहुत सुंदर स्थिति का है। अब चलते हैं कुछ रेखाओं पे और कुछ ग्रहों पे। हृदय की लकीर को देखते हैं तो इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है। इंडेक्स की फिंगर मिडिल फिंगर के बीच में जा रही है और इसमें देवगुरु बृहस्पति का और शनि का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है।
ये आपकी महत्वाकांक्षाओं को बता रहा है कि आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। आपकी सोच बहुत आगे बढ़ने की हो रही है और इस रेखा पे देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव पड़ने के कारण, इनका बल आने के कारण आपकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुँचने की हो रही है। लेकिन वहीं शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप करेंगे, इन किन प्रकार जो भी हो जाए वो आप करने को राजी हैं। अब देखेंगे यहाँ पे धीरे धीरे एक यव का आकार बन रहा है, थोड़ा रिश्तों के प्रति मानी परिवार को लेकर थोड़ी सी चिंताएँ रह सकती हैं या पारिवारिक समस्याओं का सामना आपको हल्के रूप में कर सक, करना पड़ सकता है। दाम्पत्य जीवन का भी इस मामले में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है, ये भी दिखाई दे रहा है। एक रेखा इस तरह से भी आ रही है, इस प्रकार से जारी, थोड़ा सहनशीलता में भी कमी को दिखाता है। दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है उसकी भोग करने में कठिनाइयां भी आती हैं। मस्तिष्क रेखा अगर देखें इस प्रकार से जा रही है, क्रिएटिविटी को बढ़ा रही है, क्रिएटिव रहेंगे और आपको सुखद यात्राओं का लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे अगर देखें इस प्रकार से मछली का शानदार चिन्ह जन्म ले रहा है, मल्टीपल प्रॉपर्टी का लाभ होने वाला है इस और ये दिखाई दे रहा है। जीवन की रेखा इस तरह से जा रही है और इस प्रकार यहाँ पे फिर आगे बढ़ रही है। देखिएगा बहुत बड़ा जीवन को एकदम मनी मृत्यु समान कष्ट नहीं देगा। थोड़ा छोटा मोटा जो है पैंतालीसवें वर्ष के आसपास कुछ दिया होगा इसने तो भगवान जाने, वैसे उसकी भी संभावना इसलिए नहीं है कि ये रेखा जन्म ले रही है। ये हर चीज़ को जीवन रेखा में जो दोष होते हैं उनको ख़त्म करती है। लेकिन हुआ भी होगा तो ऐसा नहीं है कि जीवन माने चला गया होगा, जीवन है और आगे तो और भी अच्छा दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे हम देखें करियर और धन की रेखा के बारे में हमने बता दिया, इसका उपाय दूँगा मैं। वर्तमान समय को थोड़ा देख लें हथेली में। यहाँ पे देखें तो हथेली में धीरे धीरे जो है जाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसे अच्छा नहीं मान, माना जाता है। ये वर्तमान समय को दिखाता है, ढाई वर्षों तक इसका प्रभाव ज़्यादा रहता है और सबसे पहला प्रभाव इसका पड़ता है मन और मस्तिष्क में। कहीं ना कहीं उलझन की स्थिति, दुविधा की स्थिति, कंफ्यूजन की स्थिति और डिसीजन लेने की जो ताकत है उसको छीण करने की कोशिश करता है। दूसरा इसका प्रभाव आपके आर्थिक सेहत पे पड़ता है। आर्थिक रूप से ये आपको जो है बीमार करने का काम करता है। हथेली में पैसे का न टिकना, पैसे का पता न चलना, पैसे का मैनेजमेंट न होना, पैसों के मामले में संघर्ष रहना, इन चीज़ों को देता है। तीसरा इसका प्रभाव रिश्तों पे पड़ता है जबरदस्त।
चाहे वो प्रोफेशनल रिश्ते हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे वो कुटुंब का रिश्ता हो, परिवार का रिश्ता हो या सामाजिक रिश्ते हो, उसमें विघटन की संभावना बढ़ जाती है, उनको मैनेज करना जो है कठिन हो जाता है। चौथा असर इसका आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं विकार आने की संभावना को दिखाता है। और पांचवा जो इसका असर है वो आपके कार्यों पे पड़ता है। आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उसमें कहीं ना कहीं तीव्र गति से बाधा देने का काम करता है। तो इसको ठीक किस प्रकार से किया जाए, देखिएगा एक वनस्पति स्नान जो क्रिया है वो मैं आपको दूँगा, साथ साथ में दिव्य योग ध्यान क्रिया दूँगा, तो निश्चित ही आपको अच्छा लाभ होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है। शुक्र का पर्वत थोड़ा हल्की किसी चीज को लेके सोच भी रहे हैं, हल्की चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी आपकी दृष्टि से देखें तो थोड़ा अभाव की स्थिति भी नजर आ रही है। लाख प्रयास करने पे भी, सारे साधन होने के बावजूद भी वास्तविक सुख की थोड़ा प्राप्ति कम हो पा रही है। निम्न मंगल अगर देखें तो हल्की कंफ्यूजन और दुविधा दिखाई दे रही है। क्षण भंगुर वाला थोड़ा गुस्सा पैदा हो सकता है, इस पे काबू रखें, लेकिन पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बहुत अच्छा रहेगा। ये शनि की तरफ झुक रखा है, थोड़ा परिवार को लेकर चिंताएँ या समस्याओं का कुछ समय तक सामना करना पड़ सकता है। और अभी ये साधारण अवस्था में बैठे हैं, आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, लेकिन नैसर्गिक गुणों के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, दूसरों की मदद करने की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी लगभग ठीक ठाक रहेगा। हाँ, यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व तो रहेगा। शनि ठीक है, लेकिन सुबह उठने में थोड़ा आलस्य ज़्यादा आ सकता है, तकलीफ महसूस हो सकती है और कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ घर कर सकती हैं। सूर्य की अगर हम बात करें, सूर्य में हल्का सा जो है इस प्रकार से देखें तो धीरे-धीरे एक चतुष्कोण बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जो आने वाले समय में बता रहा है कि मान, प्रतिष्ठा, सम्मान और धन की अच्छी प्राप्ति होगी और कहीं ना कहीं व्यापारिक बुद्धि विकसित होगी और व्यापार कर रहे होंगे तो बड़ी सफलता मिलेगी। एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं जिससे सूर्य का अच्छा प्रभाव पड़े। छोटा काम भी करेंगे तो नीम फिम पानी की इच्छा ज़्यादा अच्छी रहेगी। ये धीरे धीरे ठीक हो रहा है तो इसको थोड़ा सा बलवान कीजिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। चंद्रमा आपका बहुत ज़्यादा जो है हथेली में अनबैलेंस दिखाई दे रहा है। ये कुछ समय तक थोड़ा प्रभाव देता हुआ दिख रहा है, थोड़ा मन को गड़बड़ रखेगा। अभी कुछ समय तक मानसिक परेशानी से ग्रसित रह सकते हैं, कभी-कभी भावुकता बहुत ज़्यादा आ सकती है या इमोशनली थोड़ा परेशान रह सकते हैं।
कभी कभी मन अच्छा नहीं रहेगा, कार्यों में मन नहीं लगेगा, व्याकुल हो सकता है, बेचैन हो सकता है, भटक सकता है या कार्यों में नहीं लग सकता है। अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखिएगा। पेट की दिक्कतें थोड़ा सा आने की संभावना दिखाई दे रही है और नींद आने में हल्की दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। लेकिन इन सब के लिए मैं तीन चीज़ें आपको दे रहा हूं। एक तो मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया आपको दूंगा, एक वनस्पति स्नान दूंगा और एक महालक्ष्मी का उपाय दूंगा। आप जरूर करिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।